नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे App 10 की का यूज, MS Word, MS Excel and Internet Browser पे हम इसका यूज लेके अपना काम आसान केसे बना सकते हैं दोस्तों अगर आप ये वीडियो सुरू से अंत तक देखते हैं तो दोस्तों आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा इस वीडियो से दोस्तों मैं महिसकमाउथ आपके अपनी चैनल Imp के स्मार्ट गियान पर आपका हर्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों अब अपना टोफिक स्टार्ट करते हैं लेट्स बिगिन इस टॉपिक दोस्तों एप 10 की का यूज MS Excel में and MS Word में क्या यूज होता है मैं आपको बताने वाला हूँ प्रैक्टिकल Microsoft Excel की विंडो ओपन कर रखे हैं ठीक है और इसमें जो आपको लेटी लेट में टॉप पे देखने मिलेंगे यहाँ पर File, Home, Insert, Page Layout, Formula Data Review ठीक है यही सबी नाम हमारे MS Word में होते हैं यह देख सकते हैं आप MS Word में File, Home, Insert, Page Layout इनको टेप बोलते हैं File Tape, Home Tape, Insert Tape, Page Layout, Reference जो भी यह नाम है इनको क्या बोलते हैं टेप ठीक है अब जैसे Excel में इनको मैनेज करना है मुझे बिना माउस के तो दोस्तों मैं इनको आसानी से मैनेज कर सकता हूँ Home वाला Tape है उसकी Ribbon यहां पर Open है ठीक है अगर दोस्तों मुझे बिना माउस के Insert वाली Ribbon ओपन करना है यहां पर तो मैं यहां पर App 10 की मदद से आसानी से Open कर सकता हूँ जैसे दोस्तों यहां पर मैं App 10 प्रेस करता हूँ App 10 तो आपने Notice किया होगा दोस्तों यहां पर जो Tab है Insert, Place Layout, Formula, Data इन सभी के क्या नाम होगे? Highlight, Sort वाली नाम अब आसानी से दोस्तों इनका जो Sort नाम है अपने Keyboard से प्रेस करके आसानी से मैं उस Ribbon को Open कर सकता हूँ यहां पर दोस्तों जैसे मुझे Insert वाली Ribbon को Open करना है तो मुझे यहां पर N प्रेस करना होगा अपनी Keyboard से केवल N जैसे मैं प्रेस करता हूँ तो आपके सामने दोस्तों देखिए Insert वाला जो Tab है उसकी Ribbon यहां पर Open हो गई से यहां पर Manage कर सकते हैं Open कर सकते हैं जैसे दोस्तों MS Word में अभी Home Tab की Ribbon यहां पर Open है आपको दिख रहे होगी ठीक है अब दोस्तों मुझे यहां पर Page Layout का यहां पर यह Open करना है तो मैं क्या प्रेस करूँगा App 10 जैसे प्रेस करता हूँ तो यह Highlight हो जाएंगे यहां पर ठीक है दोस्तों अब जैसे मुझे Page Layout ओपन करना है इसका Ribbon ओपन करना है तो मैं प्रेस करूँगा अपनी Keyboard से जैसे प्रेस किया मैंने तो Page Layout वाला Ribbon यहां पर तो हो गया ठीक है दोस्तों अब दोस्तों हम Next चलते हैं Internet Browser पे जैसे दोस्तों यहां पर Internet Browser है यहां पर आपको राइट य राइट में Top पे दिख रहे होंगे यह Option 3.3.3.2 के लावज जो Option है यह इनको आप आसानी से Manage कर सकते हो इनके Menu को Open कर सकते हो आसानी से App 10 की मदद स जैसे यहां पर 3.3.2 पे आप नोटिस करना यह Select होगा मैं App 10 जैसे प्रेस करता हूं अपने Keyboard से App 10 तो यहां पर नोटिस किया होगा आपने इस समय यह 3.3.2 क्या है Select है अब आसानी से इसको बिना Mouse के आप Open कर सकते हो अपने Keyboard से Keyboard में क्यावल आपको अपनी Arrow की प्रेस करन करना चाते हैं Internet Browser का या New Window Open करना चाते हैं अलग से Internet Browser का तो आप आसानी से इन सभी को Manage कर सकते हो अब जैसे दोस्तों यहां पर Next जो Option है उनको मुझे Open करना है तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा सबसे पहले मैं यहां पर App 10 प्रेस करूँगा App 10 अगर दोस्तों यहां से म उन्ही Steps का Selection कर पा रहा हूँ आसानी से अब जैसे दोस्तों यहां से मुझे Right में जाना होगा तो अपनी जो Keyboard में Right Arrow की है उसको मैं प्रेस करता जाता हूँ तो यह आसानी से उन्ही Steps को Selection करता जाता है और आप आसानी से इनको Manage कर सकते हो Enterprise करके अब जैसे दोस्तों इं App 10 अब Next Step होगा इसका App 10 का यहां पर Search Bar का ठीक है जैसे मैं App 10 Next Bar और प्रेस करता हूँ पर Keyboard से App 10 की मदद से हम Next Step पे आ गए मतलब Search Bar में आ गए अब आसानी से यहां पर कुछ भी आप टाइप करके इंटरनेट पे सर्च कर सकते हो उम्मेद है दोस्तों यहां तक किलियर है अब दोस्तों हम Next Combination करेंगे यहां पर Control की साथ App 10, Control App 10 से क्या होता है दोस्तों जो हम Window Open कर रखे होते हैं अपने Computer में यहां पर देशी दोस्तों हम Microsoft Word की Window Open कर रखे हैं और यह Window है अपनी फुली स्क्रीन पे है अगर दोस्तों इसको मुझे छोटी करना है या Restore Down करना है, Restore Down का होता है मतलब छोटी करना उस Window को उस Task को छोटी करना मतलब Restore Down करना जैसे मैं यहां पर Control App 10 प्रेस करता हूं तो Notice करना यह वाली Microsoft Word वाली Window यहां पर Restore Down होगी यहां पर Notice किया आपने जैसे दोस्तों यह Microsoft Word यहां पर फुली स्क्रीन पे था यहां पर ठीक है तो यह क्या हो गया छोटा हो गया Restore Down हो गया App 10 की मदद से आप छोटी कर सकते हो इस स्क्रीन को और वापिस अगर आपको बड़ी करनी है वापिस resize करनी है अपनी स्क्रीन पे तो आप Control App 10 जैसे प्रेस करते हैं वह वापिस अपनी स्क्रीन पर resize हो जाएगी मतलब बड़ी हो जाएगी अग अगर वापिस आपको Restore Down करना है चोटी करना है तो आप Control App 10 प्रेस करेंगे वापिस resize करना है Control App 10 वापिस Restore Down Control App 10 वापिस resize Control App 10 ठीक है ऐसे आप Excel में कर सकते हो ठीक है Control App 10 का Combination केवल MS Word MS Excel में ही काम करेगा ठीक है Next Combination करेंगे यहाँ पर Alt App 10 का दोस्तों यह Combination काम आता है कि कुछ भी Save Insert करता हूँ यहाँ पर दोस्तों ठीक है जैसे मैं यहाँ पर यह Save Insert कर ली ठीक है Alt App 10 जैसे प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर Selection का आपको Menu Open होगा Right में यहाँ पर Notice करना आप Alt App 10 तो यहाँ पर Notice करेंगे अब यहाँ पर दोस्तों Alt App 10 क आम आता है जैसे हमने दोस्तों यहाँ पर कोई Save Insert किये या कोई Picture Insert किये उसको यहाँ पर छिपाना चाते है या दिखाना चाते है तो आप आसानी से यहाँ से इसको छिपा सकते हो और दिखा भी सकते हो जैसे मैं यहाँ पर इसके उपर Left Button वापिस प्रेस करता हूँ तो जो वापिस दिखे गी हमें अब जैसे मैं यहाँ पर Left Button वापिस प्रेस करता हूँ तो यह चिप जाती है ठीक है Alt App 10 का यूज होता है जो भी हम Picture Insert करते हैं या कोई Save Create करते हैं अपने Document में या Excel Seat में तो दोस्तों हम Alt App 10 की मदद से उसको चिपा सकते हैं और हम दिखा भी सकते है ठीक है दोस्तों दोस्तों हमारा Next Combination है जो हमारी Keyboard में Shift की होती है उसके साथ हम Combination करेंगे अब App 10 का इसकी मदद से हम क्या करते हैं दोस्तों जैसे हम अपना जो माउस होता है उसका Right Button जैसे प्रेस करते हैं कहीं पर भी तो जो Right Click करने के बाद में जो Option आते हैं जो Menu Open होता है जैसे यहाँ पर मैंने Right Button प्रेस किया अपने माउस का तो यह वाला Menu Open होता है Right Click आपको करना है बिना माउस के तो आप Shift App 10 की मदद से कर सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर Shift App 10 प्रेस करता हूँ तो क्या होता है माउस की मदद से Right Click करते हैं वही Option Shift App 10 की मदद से हम Open कर सकते हैं Right Click कर करसकते बिना Mouse के अब जैसे दोस्तों हम Excel में भी कर सकतेчи विनवर्ड पे भी कर सकतें, intense browser भी कर सकते ठीक है मैं यहां पर डेक्श्टोप पे हैं, यहां पर मैं राय बटन-ब्रेस करता हूं और यहां पर रिक्रेस करता हूं ठीक है है, राय बटन-ब्रेस करने से आप नोटिस किया आपने जो right button किलिक करता हो अपने mouse से वही option यहाँ पर open हो जाता है shift f10 की मदद से अब यह आसानी से आप इस पर repress कर सकते हो view कर सकते हो, sort why कर सकते हो यहाँ पर मुझे repress करना है यहाँ पर repress कर दिया ठीक है अब दोस्तों किसी भी application को open करना है, select करके बिना mouse के right click करना है, दोस्तों किसी भी application पर या किसी भी icon पर या किसी भी folder पर हम right button प्रेस करते है अपने mouse का, उसके बाद में जो right button प्रेस करने के बाद में जो menu open होता है, वही menu हम SipT App 10 की मदद से आसानी से कर सकते हैं जैसे दोस्तो किसी भी application या किसी भी icon पे हम पहले left button प्रेस करेंगे फिर अपना SipT App 10 प्रेस करेंगे SipT App 10 करने से क्या होता है right click होता है ठीक है अब right click हम mouse से भी कर सकते और सिप्ट एप 10 की मदद से भी कर सकते हैं उमीदे दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो लाइक, सेर और कमेंट करना नहीं बुले अब हमें अग्या दीजिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे जैहिन जै बारत